तो आज जो अभी के टॉपिक है जो हम पढ़ने वाले हैं वो है Neoevolutionism. तो ये UPSC anthropology पेपर वन जो इसमें सिक्स्थ यूनिट है उसके अंदर थ्योरीज दी गई है, कल्चरल थियरीज या Anthropologicaltheories. तो उनमें से ही एक थियरी है Neoevolutionism. Neoevolutionism की बात करें तो इसके नाम में ही समझ में आ रहा है कि ये कहीं ना कहीं एवोल्यूशनिज्म की तरफ फोकस है, क्योंकि हमें पता है कि जितनी भी थियरीज हम पढ़ते हैं Anthropology में वो सब कल्चर के अराउंड ही घूमती है, क्योंकि थियरीज का पर्पस ही ये था कि कल्चर एक्चुअल में आया कैसे पिक्चर में, ये कल्चर स्प्रेड कैसे हुआ, कल्चर्स का एवोल्यूशन कैसे हुआ, कल्चर्स का। तो हर एंथ्रोपोलॉजिस्ट ने अपनी अपनी थियरीज दी हुई है, जैसे कि वो थियरीज हम पहले पढ़ चुके हैं, मैंने सीधा ये वाली थियरी से स्टार्ट किया है पढ़ाना। तो Neoevolutionism की बात करें तो ये Neoevolutionism, तो इस थियरी में क्या है कि ये थियरी जो है क्लासिकल एवोल्यूशनिज्म जो हम थियरी पढ़ते हैं सबसे पहले जो हमारे सिलेबस में दी हुई है उसी से इंस्पिरेशन लेके उसी के जो क्रिटिसिज्म्स थे उनको एड्रेस करने के लिए ये थियरी आई थी। अब डिफरेंस क्या है, जो क्लासिकल एवोल्यूशनिज्म थियरी थी वो 1860 में जो डार्विन का बायोलॉजिकल एवोल्यूशन था, है ना, डार्विन्स बायोलॉजिकल एवोल्यूशन जो हम पढ़ते हैं उससे इंस्पायर्ड होके जो हर्बर्ट स्पेंसर थे उन्होंने उसी थियरी को, जो बायोलॉजिकल एवोल्यूशन थियरी है डार्विन की, कि ह्यूमंस कैसे इवॉल्व हुए, है ना, ह्यूमंस जो आज ह्यूमंस है वो कैसे बायोलॉजिकली इवॉल्व हुए अलग अलग स्टेजेस में, तो वैसे ही उनसे इंस्पायर्ड होकर क्लासिकल एवोल्यूशनिज्म थियरी आई थी। अब क्लासिकल एवोल्यूशनरी थियरी हम पढ़ चुके, उसके अंदर क्या थियरी होती थी, मतलब वो मतलब आप लोगों ने पढ़ा ही होगा। तो क्लासिकल एवोल्यूशनिज्म के अंदर हम देखते हैं कि कल्चर कैसे इवॉल्व हुआ है स्टेजेस में, जैसे कि आ, सबसे पहले सेवेजरी था, बारबेरिज्म आया, देन सिविलाइजेशन आया। तो उसके अंदर तीन एंथ्रोपोलॉजिस्ट की बात करते हैं हम कि जैसे हर्बर्ट स्पेंसर ने तो कल्चरल एवोल्यूशन का कंसेप्ट दिया, अब उसको डिटेल आउट करने के लिए तीन एंथ्रोपोलॉजिस्ट पिक्चर में आते। सबसे पहले हमारे E B Tylor, E B Tylor अपनी थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन की कुछ कल्चरल एवोल्यूशन के रिस्पेक्ट में कुछ स्टडीज़ करते, वो उसके बारे में बताते। देन हमारे एल एच मॉर्गन आते हैं, उनकी थ्योरी हम पढ़ते हैं, जेम्स फ्रेजर। तो ये तीन एंथ्रोपोलॉजिस्ट की हम बात करते हैं कल्चरल एवोल्यूशनिज्म में। और ये समय कब का था, तो ये लेट नाइनटीन सेंचुरी आप समझ सकते हो, लेट नाइनटीन सेंचुरी मतलब 1860 में तो डार्विन ने थ्योरी दी थी बायोलॉजिकल एवोल्यूशन। अल्टीमेटली उसके बाद ही उसको हमने कल्चर स्टडी में Anthropology के अंदर अप्लाई किया बायोलॉजिकल एवोल्यूशन को, जिसमें कि रोल था हर्बर्ट स्पेंसर का। Then ultimately eighteen seventies eighties में हम लोगों ने ये क्लासिकल एवोल्यूशनिज्म हम बोल सकते हैं शुरुआत हो गई इसकी। वो 1900 में हमें पता ही है हिस्ट्री में कि 1900 आते आते Anthropology को एक सेपरेट डिसिप्लिन की तरह स्टडी किया जाने लगा, एक स्पेसिफिक डिसिप्लिन बना दी गई, कॉलेजेस में स्टेब्लिश कर दी गई, जिसमें कि ई बी टाइलर का बहुत बड़ा रोल था। Anthropology को कॉलेजेस के अंदर, इंस्टीट्यूशंस के अंदर एक डिसिप्लिन की तरह अलग से पढ़ा जाने लगा। Then तो Neoevolutionism कब आते? देखो क्लासिकल एवोल्यूशन के बाद इतने सारे स्कूल से हमने देखे, diffusionism, structuralism, structural functionalism, functionalism, culture personality, तो कल्चरल मटेरियलिज्म, मतलब ये सब स्कूल्स होते हैं। वैसे ही Neoevolution जो आता है, Neoevolutionism, ये नाइनटीन थर्टीज़ नाइनटीन फोर्टीज़ के आसपास डेवलप होता है। और इसको डेवलप करने वाले तीन प्राइम हम, हम बात कर सकते हैं, तीन तो नहीं बोलेंगे बल्कि पांच थे, Julian Steward, Leslie White, Gordon Childe, Sahlins, Service. तो ऐसे पांच छह एंथ्रोपोलॉजिस्ट के बारे में हमें पढ़ना पड़ता है। तो Neoevolutionism की जो शुरुआत हुई उसमें Julian Steward का की रोल था। अब तो आज की जो हमारी क्लास है, जो आज का लेक्चर है, वो Julian Steward पे ही फोकस करने वाला है। तो Julian Steward जो थे वो उन्होंने ही Neoevolutionism की शुरुआत की थी और इन्होंने इनके जो प्रेडेसर थे, मतलब जिनसे ये लोग इंस्पायर्ड थे, जो कि थे क्लासिकल एवोल्यूशनिस्ट, उनसे इंस्पायर्ड होकर इन्होंने Multilineal Evolution की शुरुआत की Julian Steward ने, क्योंकि Julian Steward ही है जिन्होंने स्पेसिफिकली Neoevolutionism स्कूल के अंदर Multilineal Evolution का कंसेप्ट दिया। ठीक है, और इसके बाद जो हम आगे पढ़ेंगे Gordon Childe, लेस्ली वाइट, उन्होंने यूनिवर्सल एवोल्यूशन के बारे में कंसेप्ट दिया है। Then last में सेलिन्स एंड सर्विस आएंगे, जो दो एंथ्रोपोलॉजिस्ट थे, इन्हीं के स्टूडेंट थे, लेस्ली वाइट और आ, आपके Gordon Childe के स्टूडेंट्स थे वो, सेलिन्स एंड सर्विस। तो उन्होंने स्पेसिफिक एंड जनरल एवोल्यूशन का कंसेप्ट देते। तो Neoevolutionism के अंदर हमें तीन थियरीज पढ़नी है, तीन अप्रोचेस है Neoevolutionism के अंदर, तीन थियरीज आई है अलग अलग इस स्कूल के अंदर। पहली थियरी है Multilineal Evolution, दूसरी थियरी हो गई यूनिवर्सल एवोल्यूशन, तीसरी हो गई जनरल एंड स्पेसिफिक एवोल्यूशन। तो आज हम Multilineal Evolution पढ़ने वाले हैं। फिर इसमें Multilineal Evolution में अब इसको हम आगे देखते हैं कि ये क्या है, Multilineal Evolution एक्चुअली क्या बात कर रहा है। तो देखिए, आप लोग को पता ही होगा कि जब हम क्लासिकल एवोल्यूशनिज्म पढ़ते हैं जब हम क्लासिकल एवोल्यूशनिज्म पढ़ते तो उसके अंदर हमने पढ़ा था, उसके अंदर जो क्लासिकल एवोल्यूशनिस्ट का एक क्रिटिसिज्म भी था बहुत बड़ा, जिसमें उन्होंने दिया था साइकिक यूनिटी ऑफ मैनकाइंड, याद होगा आप लोगों को। उनके हिसाब से क्या था, क्लासिकल एवोल्यूशनिस्ट का मानना ये था कि दुनिया में जितने भी कल्चर्स हैं, हर कल्चर सेम लाइंस पे ओरिजिनेट हुआ है, जिसको उन्होंने बोला unilineal evolution of culture. Unilineal evolution of culture का मतलब ये होता है कि हर जगह पे, चाहे आप अफ्रीका ले लो, चाहे आप यूरोप ले लो, चाहे एशिया ले लो, कोई भी कॉन्टिनेंट आप ले लो, जहाँ पे भी ह्यूमंस इवॉल्व हुए हैं या कल्चर इवॉल्व हुआ है, सॉरी कल्चर इवॉल्व जो हुआ है वो एक ही लाइन पे हुआ है। और यही ये अपनी थ्योरीज में भी बताने की कोशिश करते हैं। इन्होंने क्या लाइन बताई थी कि भाई हर एक कल्चर सेवेजरी से आया है, बारबरिज्म की तरफ गया है, देन सिविलाइजेशन। अब सेवेजरी में हम हंटिंग गैदरिंग रख लेते, बारबरिज्म के अंदर हम एग्रीकल्चर को रख लेते, सिविलाइजेशन के अंदर हम इंडस्ट्रियलाइजेशन, सिटीज़ वगैरह का डेवलप होना, वो सब हम सिविलाइजेशन में रख लेते हैं। तो ये यूनिलीनियल एवोल्यूशन है, मतलब एक ही लाइन के अलोंग हर कल्चर इवॉल्व हुआ है। हर कल्चर पहले सेवेजरी में था, देन बारबरिज्म स्टेज में गया वो, देन बारबरिज्म स्टेज के बाद और इवॉल्व हुआ कल्चर उनका, वो फिर सिविलाइजेशन की तरफ चली गए। तो ये यूनिलीनियल एवोल्यूशन कहलाता है कि भाई हर कल्चर, ये एक यूनिवर्सल थियरी दी थी इन्होंने, है ना। याद रखना जो क्लासिकल एवोल्यूशनिज्म था वो यूनिवर्सल थियरी पे फोकस करता है। उनका एम ही था कि एक यूनिवर्सल थियरी होनी चाहिए कल्चर एवोल्यूशन को समझाने के लिए, ठीक है। तो इनका यही फोकस था और ये इन्होंने यूनिलीनियल एवोल्यूशन का के बारे में बताया। अब फिर हम फिर अब हम Multilineal Evolution की बात करेंगे अगर, तो Multilineal Evolution जो है ना वो जस्ट इसकी अलग चीज़ बताने की कोशिश करता है। हाँ, एक बात और कि जो क्लासिकल एवोल्यूशनिज्म थे उन्होंने जब बोला था कि कल्चर जो होता है वो एक ही लाइन के अराउंड इवॉल्व होता है, एक ही लाइन पे डेवलप होता है कल्चर, जिसको उन्होंने यूनिलीनियल बोला। वो तीन स्टेजेस जो हम देख चुके हैं कि पहले हंटिंग गैदरिंग थी, फिर आपकी एग्रीकल्चर आई, हर एक सोसाइटी हर एक कल्चर का बोल रहे हैं, यूनिवर्सल थियरी है, है ना, हर ट्राइब के लिए हर कल्चर के लिए ये चीज़ फॉलो होगी। अब उसमें बाकी चीज़ें थी वो देख आप लोगों ने पढ़ा ही होगा कि कल स्किप स्टेजेस जो है वो स्किप हो सकती है, हो सकता है हंटिंग गैदरिंग के बाद एग्रीकल्चर नहीं आए, सीधा सिविलाइजेशन आए, है ना। पर जो भी, जो भी कल्चर इवॉल्व होगा वो इन तीनों के ही अलोंग होगा, है ना। हंटिंग गैदरिंग होगी, एग्रीकल्चर होगा, सिविलाइजेशन होगा, इन तीनों के अलावा कुछ नहीं होगा। कल्चर इन तीन ही स्टेजेस में इवॉल्व होगा, इसलिए इनको यूनिलीनियर बोल दिया। अब इनके, अब ये जो Julian Steward आए, इन्होंने क्या किया होगा, इन्होंने सोचा कि यार कल्चर को हम इवोल्यूशन के बारे में समझाए अप्रोच रख के, पर इन्होंने देखा कि यार इतने सारे स्कूल्स आए, उसमें किसने फोकस किया है, और इन्होंने ऑलरेडी पढ़ा हुआ होगा क्लासिकल एवोल्यूशनिज्म के बारे में, तो इन्होंने उनके क्रिटिसिज्म्स को भी पढ़ा होगा, जिसमें कि क्लासिकल एवोल्यूशनिस्ट ने बता दिया था कि भाई आ, ये जो यूनिलीनियर एवोल्यूशन हो रहा है इसका कारण है, सबसे बड़ा कारण है साइकिक यूनिटी ऑफ मैनकाइंड, जिसका मतलब था कि इस दुनिया में हर एक इंसान एक ही तरीके से सोचता है। साइकिक यूनिटी ऑफ मैनकाइंड का मतलब हर एक इंसान का जो कॉग्निटिव एंड मेंटल मेकअप है वो सेम है, ठीक है भाई। तो ये उन्होंने थियरी दी हुई थी और इसके बेसिस पे उन्होंने यूनिलीनियल एवोल्यूशन ऑफ कल्चर को एक्सप्लेन कर दिया था, ठीक है। और जिसमें उन्होंने कल्चर पैरेलल्स की मदद ली थी कि हर हर सोसाइटी इररिस्पेक्टिव ऑफ मतलब वो ज्योग्राफिकली जियोग्राफिकली आइसोलेटेड होने के बावजूद भी वो सिमिलैरिटी शो करते। कल्चर पैरेलल्स का मतलब वही था ना कि दो रीजन ज्योग्राफिकली आइसोलेटेड है, उसके बावजूद भी उनके कल्चर में सिमिलैरिटीज देखने को मिल रही है, सेम टूल्स देखने को मिल रहे हैं, है ना। तो उसके पीछे कारण क्या था कि हर इंसान है वो एक ही तरीके से सोचता है, जिसको उन्होंने साइकिक यूनिटी ऑफ मैनकाइंड बोल दिया था, और जिसमें उन्होंने मदद ली थी कल्चर पैरेलल्स की एविडेंस के तौर पे, क्योंकि भाई आप कैसे प्रूव करोगे कि हर इंसान एक ही तरह सोचता है, तो उसके लिए उन्होंने कल्चर पैरेलल्स का एग्जाम्पल दे दिया था कि भाई कल्चर पैरेलल्स को ध्यान में रखते हुए आप समझ सकते हो कि सब एक ही तरह सोचते हैं, और इसके लिए उनको बहुत क्रिटिसाइज़ किया गया था। तो जो Julian Steward थे भाई, इन्होंने क्या सोचा कि इनके मुताबिक कल्चर जो है वो सिर्फ एक ही लाइन के अराउंड नहीं इवॉल्व होता है। जैसे जो क्लासिकल एवोल्यूशनिस्ट ने बोल दिया ना कि भाई कल्चर जो होता है वो यूनिलीनियल एवोल्यूशन शो करता है, इन्होंने बोला नहीं, कल्चर जो है वो यूनिलीनियल एवोल्यूशन शो नहीं करता। अब ये उन्होंने कैसे समझाया, ये चीज़ उन्होंने कैसे प्रूफ की, तो इन्होंने Multilineal Evolution का कंसेप्ट दिया, ठीक है, Julian Steward ने। अब इन्होंने क्या किया, अब इनका पर्पस भी वही था कि कल्चर कैसे डेवलप हुआ है, तो वो ये बता पाए कल्चर कैसे इवॉल्व हुआ है। तो आप ऐसे सोच सकते हो कि जब हम ये थियरी पढ़ते Neoevolutionism और उसके अंदर हम Julian Steward पढ़ते, तो Julian Steward के अंदर हम दो टॉपिक्स पढ़ते हैं जिस पे क्वेश्चन आ सकते हैं, क्वेश्चंस आते हैं इनफैक्ट। तो Multilineal Evolution क्या होता है, Cultural-Ecological approach क्या होती है, तो कुछ नहीं है, ये दोनों इंटरडिपेंडेंट है। मतलब बेसिकली अगर आप Multilineal Evolution इन्होंने थियरी दी जिसमें उन्होंने बताया कि कल्चर अलग अलग लाइंस पे इवॉल्व होता है, है ना, वो हम आगे देखेंगे, उसका एग्जांपल मैं बता दूंगा आगे कैसे अलग अलग लाइंस में बोलना चाह रहा हूँ। Multilineal Evolution, अब उसको प्रूव करने के लिए ये तो उनका एंड हो गया, मतलब ये थियरी उन्होंने बेसिकली डिराइव की Multilineal Evolution, इसको एक्सप्लेन करने के लिए इन्होंने Cultural-Ecological approach का सहारा लिया, मतलब ये, ये अप्रोच इन्होंने यूज़ करके ये एंड अचीव किया है। तो आप ऐसा समझ सकते हो कि Cultural-Ecological approach एक मीन्स हो गया और Multilineal Evolution आपका एक एंड हो गया जिसको आप अचीव करना चाह रहे हो, है ना। तो इन्होंने इस मेथडोलॉजी का यूज़ करके ये थियरी उन्होंने डिराइव की। जैसे हमने पढ़ा ना क्लासिकल एवोल्यूशनिज्म में उन्होंने क्लासिकल एवोल्यूशनिज्म को एक्सप्लेन करने के लिए साइकिक यूनिटी ऑफ मैनकाइंड को आधार बनाया था, है ना। तो वैसे ही इन्होंने कल्चरल इकोलॉजी अप्रोच, क्योंकि क्या होता है ना कि कोई भी थियरी को आपको प्रूव करना है तो एंथ्रोपोलॉजिस्ट को उस थियरी को अप्रोच करने के लिए खुद एक मेथडोलॉजी भी बतानी पड़ती है कि आपने किस बेसिस पे इस चीज़ को प्रूव किया है। तो ये आ जाता है। अब Multilineal Evolution होता क्या है, कि कब आया, तो जो Julian Steward है उन्होंने अपनी book the theory of cultural change 1955, उस बुक के अंदर इन्होंने Multilineal Evolution का जिक्र किया था, उसके बारे में बताया था। इनके हिसाब से इनका क्या मानना था, that not every culture went through the same process of evolution, ठीक है। Some cultures have developed in one line, the other cultures have developed in the different line and so on, thus creating a multilineal evolution. समझ गए आप? मतलब जैसे आप अगर तीन अलग कल्चर ले, ये ए कल्चर है, ये बी कल्चर है, ये सी कल्चर है। अब ज़रूरी नहीं है कि ए कल्चर भी सेवेजरी बारबरिज्म सिविलाइजेशन में जाएगा, ये भी सेवेजरी बारबरिज्म सिविलाइजेशन में, ये भी सिविलाइज, है ना। तो ये तीनों सेम जाएँगे। इनका ये, ये भी हो सकता है कि हो सकता है ये जो ए है ये हंटिंग गैदरिंग में रहे, है ना, हंटिंग गैदरिंग के बाद ये पेस्टोरलिज्म में चला जाए, मतलब भाई एग्रीकल्चर से पहले पेस्टोरलिज्म में चला जाए। ये वाला कल्चर जो बी कल्चर लो आप, ये हो सकता है हंटिंग गैदरिंग में रहे, फिर एग्रीकल्चर में ही आए, देन सिविलाइजेशन। सी वाला है ये हो सकता है हंटिंग गैदरिंग से ही ये सीधा पेस्टोरलिज्म से ही स्टार्ट हो। तो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ इन तीनों में ही आपका कल्चर इवॉल्व होगा, जो क्लासिकल एवोल्यूशनिज्म ने बताया था, जो उस स्कूल से बिलोंग करते थे, आपके फ्रेजर हो गए और आपके मॉर्गन वॉर्गन, ई बी टाइलर, इन लोगों ने बताया था कि कल्चर सिर्फ इन तीन चीज़ों में ही इवॉल्व करेगा। इन्होंने ऐसा नहीं बोला, इन्होंने बोला कि नहीं भाई देयर आर मल्टीपल लाइंस, हो सकता है एक कल्चर इन इन्हीं तीन लाइन के अलोंग, अ, इवॉल्व करे, जैसा कि उन्होंने बोला था। पर उन्होंने क्या किया था क्लासिकल एवोल्यूशनिस्ट ने, उन्होंने बोला था कि हर culture irrespective of geographical location सिर्फ इन तीन ही चीज़ों में इवॉल्व करेगा, है ना। पर इनके हिसाब से नहीं भाई, इवोल्यूशन लाइंस में तीन चार स्टेजेस भी हो सकती है, पाँच स्टेजेस भी हो सकती है, दो स्टेजेस भी हो सकती है। तो ये इनका मानना था कि हर कल्चर अलग-अलग लाइंस के अलोंग इवॉल्व करता है, है ना। तो Multilineal Evolution आप समझ गए। फिर Steward's methodological approach to multilineal evolution was to select for detailed comparison a small number of particular cultures that were in similar environment. अब देखो उनको मल्टीलीनियल अप्रोच को एक्सप्लेन करना है, अब अगर हम उसके लिए हमें ये समझने के लिए हमें पहले Julian Steward के बारे में समझना पड़ेगा कि Julian Steward जो थे ना, उनका मानना था कि अगर आपको कल्चर को स्टडी करना है तो जो आपकी अप्रोच है वो साइंटिफिक अप्रोच होनी चाहिए, है ना। साइंटिफिक अप्रोच होनी चाहिए, रैशनल अप्रोच होनी चाहिए, जिसमें आप कुछ ऑब्जर्व करो उसके बाद ही आप कुछ थ्योरी को डिराइव करो, साइंटिफिक अप्रोच हो। तो इनका मानना यही था कि Anthropology को जो स्टडी किया जाता है वो साइंटिफिक तरीके से स्टडी किया जाना चाहिए Anthropology को। तो इन्होंने अब इनको देखो मल्टीलीनियल अप्रोच इवोल्यूशन को एक्सप्लेन करना था, मल्टीलीनियल एवोल्यूशन को, है ना। तो इन्होंने एक मेथडोलॉजी तैयार की, है ना। अब देखो क्या होता है ना, हमने ऊपर देखा था कि Cultural-Ecology approach जो है वो एक मीन्स है in order to attend an end, और उस एंड को हम मल्टीलीनियल एवोल्यूशन बोलते हैं। अब आप ही बताओ कि अगर आपको कोई कल्चर को स्टडी करना है तो उसके लिए आप उन कल्चर को कैसे चूज़ करोगे? तो उसके लिए कुछ एक आप कुछ क्राइटेरिया पहले से फिक्स करके रखते हो, है ना। तो इन्होंने अपनी जो एक मेथडोलॉजी दी मल्टीलीनियल एवोल्यूशन को प्रूव करने के लिए, उसको समझाने के लिए, इन्होंने बोला कि पहली बात तो ये कि आप एक कल्चर को सिर्फ स्टडी नहीं कर सकते, आपको कुछ मल्टीपल कल्चर्स को स्टडी करना है अलग-अलग टाइम पे, और then आप उनको कंपेयर करोगे ताकि आप बता पाओ कि हाँ भाई इन कल्चर में ये सिमिलैरिटीज़ है और ये इस बेसिस पे इवॉल्व हुए कल्चर। तो इन्होंने सबसे पहले क्या कंडीशन दी, इन्होंने कुछ कंडीशंस दी। पहली चीज़ तो his Stewart's methodological approach to multilineal evolution was to select for detailed comparison. तो आपको कुछ for detailed comparison a small number of particular cultures, तो आपको कुछ पर्टिकुलर कल्चर्स को चूज़ करना है। क्या है ना, इतने सारे कल्चर्स है, अब आप हर कल्चर को तो स्टडी नहीं कर सकते हो, पर आपको ऐसा भी नहीं कि आप सिर्फ एक कल्चर को स्टडी करके उसके उस पर आप थियरी बना दो मल्टीलीनियल एवोल्यूशन, सिर्फ एक कल्चर को करके तो नहीं होगा ना। तो आपको कुछ कल्चर्स को सेलेक्ट करना है। सपोज आपने चार पांच कल्चर स्टडी कर लिए, वो सेलेक्ट कर लिए, then आपने उनको स्टडी कर लिया, then उनको कंपेयर कर लिया आपने, और उनके बीच में सिमिलैरिटीज़ क्यों हैं वो आपने कारण बता दिया। जैसे पहले उन्होंने साइकिक यूनिटी बताया था कारण, तो इसमें इन्होंने क्या कारण बताया है वो आगे हम देख लेंगे। तो इन्होंने क्या किया, आपने कल्चर्स को सेलेक्ट किया। अब वो उन जो आप चार पांच कल्चर्स को ले रहे हो, अब उन कल्चर्स को आप किस बेसिस पे सेलेक्ट कर रहे हो? तो पहली चीज़, जो आप कल्चर्स सेलेक्ट कर रहे हो वो सिमिलर एनवायरनमेंट में होने चाहिए। सिमिलर एनवायरनमेंट मतलब या तो जो आप ट्राइबल कल्चर या जो भी आप कल्चर ले रहे हो, जो भी आप ट्राइब्स को स्टडी कर रहे हो, या तो वो ट्राइब्स हो, वो डेजर्ट ट्राइब्स हो, मतलब जो आपने चार पांच ट्राइब्स को लिया है वो चार पांच ट्राइब्स आपकी डेजर्ट में पाई जाती हो, या वो चार पांच ट्राइब्स आपकी फॉरेस्ट ट्राइब्स हो, या वो चार पांच ट्राइब्स आपकी हिल ट्राइब्स हो, या चार पांच ट्राइब्स आपकी फॉरेस्ट ट्राइब्स हो या प्लेन ट्राइब्स हो, है ना, जो हॉर्टिकल्चर में इन्वॉल्व हो, हॉर्टिकल्चरलिस्ट ट्राइब्स हो, तो ये आपको देख के ही चूज़ करना है कल्चर को। फिर दूसरी चीज़ क्या इन्होंने बोला कि जो भी आप कल्चर को सेलेक्ट कर रहे हो वो कल्चर में same level of socio cultural integration आपको मिलना चाहिए। Same level of socio, socio cultural integration मतलब कि उस कल्चर में जो फैमिली इंस्टीट्यूशन है वो सेम होना चाहिए, है ना। बैंड, अगर बैंड है तो सब में बैंड होना चाहिए, अगर सब में ट्राइब है तो ट्राइब होना चाहिए, अगर सब में चीफडम है तो सब में चीफडम ही होना चाहिए, मतलब एक में चीफडम है तो बाकी भी उनमें भी चीफडम होना चाहिए। तो ये सोशियो कल्चरल इंटीग्रेशन सेम होना चाहिए, सेम लेवल हो। ऐसा नहीं है कि आपने एक कल्चर लिया भाई उसमें स्टेट बन चुके हैं, स्टेट ऑर्गेनाइजेशन। जब हम पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन पढ़ते हैं Anthropology में, पेपर वन में दिया हुआ है सिलेबस आपका यूनिट में पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन, तो पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन भी इवॉल्व हुई है। इससे पहले आपका बैंड था, फिर ट्राइब बना, देन आपके ट्राइबल चीफ्स आए, फिर आपके एसोसिएशंस बने, फिर आपका स्टेट बना सबसे बाद में सिविलाइजेशन में जो रखा जाता है। तो वैसे उन्होंने बोला कि जो भी आप कल्चर ले रहे हो, पहली चीज़ तो उसमें सिमिलर एनवायरनमेंट में वो कल्चर होने चाहिए, वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि एनवायरनमेंट सेम होना ज़रूरी है जब भी आप कंपेयर कर पाओगे। ऐसा नहीं है कि एक, एक कल्चर आपने फॉरेस्ट से ले लिया, एक कल्चर आपने डेजर्ट वाले रीजन से ले लिया, भाई वो उनका एनवायरनमेंट ही अलग है तो उनको आप कंपेयर कर ही नहीं सकते हो। ये इनका, इसलिए उन्होंने सिमिलर एनवायरनमेंट को लिया है। फिर दूसरी चीज़, इन्होंने similar level of socio cultural integration, है ना, तो पॉलिटी उनका सेम लेवल पे होना चाहिए। फिर तीसरी चीज़, वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड ज्योग्राफिकली, मतलब उनकी जो ज्योग्राफी है वो आइसोलेटेड होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने पांच कल्चर लिए है वो एक दूसरे से बहुत क्लोज है, नहीं, आपको ज्योग्राफिकली सेपरेटेड कल्चर्स को लेना है। अब ये क्यों लिया था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला पॉइंट, क्योंकि आपने डिफ्यूजनिज्म स्कूल पढ़ा होगा। डिफ्यूजनिज्म में क्या होता है कि एक जगह कल्चर डेवलप होता है, है ना, ओरिजिनेट होता है, डेवलप होता है, देन वो डिफ्यूज़ करता है अलग-अलग रीजन्स में। कल्चर एरिया वाला जो कंसेप्ट पढ़ा होगा आपने, तो इसमें ये ना उस चीज़ को एलिमिनेट करना चाहते थे अपनी थियरी में, क्योंकि क्या होता है फिर इनको क्रिटिसाइज करते कि भाई आपने तो डिफ्यूजन, आपने डिफ्यूजनिज्म को कंसिडर ही नहीं किया। तो इसीलिए इन्होंने ज्योग्राफिकली आइसोलेटेड, ज्योग्राफिकली सेपरेटेड कल्चर्स को ही लेना पसंद किया। तो ये तीन कंडीशंस पे इन्होंने, इन्होंने पहले ही बोल दिया कि आप कल्चर को स्टडी कर रहे हो तो जो आप कल्चर्स को चूज़ करने वाले हो वो इन तीन, इन तीन बेसिस पे चूज़ करना होगी, है ना। उसके बाद accordingly similarities in the sample of cultures that Stewart selected would have to be the result of parallel adaptations that is similar uh, that is similar responses to similar environmental conditions. अब देखो हमने यहाँ पे बोल ही दिया था कि जोग्राफिकली आपने सेपरेटेड कल्चर्स को लिया है जो बहुत दूर दूर है। जैसे एक कल्चर अगर एशिया में है तो दूसरा कल्चर थोड़ा दूर है उससे, दूसरे कॉन्टिनेंट में आ गया या उसी कॉन्टिनेंट में दूर है, एकदम क्लोज नहीं है जोग्राफिकली, ठीक है। फिर है ना, और सिमिलर इन्वायरमेंट में लिया है हमने, है ना, similar environment but widely separated geographically. तो भाई आप ही बताओ कि अगर कोई दो कल्चर है जो जोग्राफिकली सेपरेटेड है, मतलब उसमें डिफ्यूजन काम नहीं कर रहा है, है ना, आप ये नहीं बोल सकते कि ये, ये सिमिलैरिटीज इन दोनों में, दो कल्चर में सिमिलैरिटी जो आई है वो डिफ्यूजनिज्म की वजह से आई है, मतलब एक कल्चर से दूसरे कल्चर में डिफ्यूजन हुआ है कुछ ट्रेट्स का, इसलिए वो सिमिलैरिटी आप नहीं बोल पाओगे। तो इसमें एक ही कारण निकल के आएगा कि जो सिमिलैरिटी है दो, दो कल्चर में, वो सिमिलैरिटी पैरेलल अडाप्टेशन की वजह से। पैरेलल अडाप्टेशन मतलब एक कल्चर में एक समय पे जो टेक्नोलॉजी या जो भी टेक्नोलॉजी चल रही है और दूसरे कल्चर में भी वही टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही है, और क्यों हो रही है? बिकॉज ऑफ सिमिलर एनवायरनमेंट। क्योंकि हमने सिमिलर एनवायरनमेंट लिया है ना, एक, एक अगर फॉरेस्ट ट्राइब है, दूसरी भी फॉरेस्ट ट्राइब है, अगर इस कल्चर में ये लोग एक्स यूज़ कर रहे हैं, हथौड़ी कुल्हाड़ी, तो इस कल्चर में भी ये लोग एक्स ही यूज़ कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि भाई दोनों ही फॉरेस्ट एनवायरनमेंट में दोनों को ही लकड़ियाँ काटनी है, उसके लिए इनको एक्स चाहिए। तो इसमें कोई डिफ्यूजन वाला खेल ही नहीं है, इसमें खेल हो रहा है इन्वायरमेंट का, सिमिलर इन्वायरमेंट। जैसे उन्होंने क्लासिकल एवोल्यूशनिस्ट क्या बोलते थे कि अगर आपको सेम सिमिलैरिटीज मिल रही है कल्चर में, वो साइकिक यूनिटी ऑफ मैनकाइंड की वजह से मिल रही है, तो वो इरेशनल चीज़ थी, वो साइंटिफिकली आप प्रूव नहीं कर सकते थे। तो इन्होंने बोला कि नहीं, इन्वायरमेंट की वजह से ही सिमिलैरिटी आपको मिल रही है दो कल्चर में। तो ये ही इनकी थ्योरी थी, और इसको एक्सप्लेन करने के लिए, इस थ्योरी को एक्सप्लेन करने के लिए उन्होंने कल्चरल इकोलॉजी अप्रोच का इस्तेमाल किया। तो देखो इसमें यही दिया है, in this way Steward attempted to go beyond ethnographic description to the scientific and materialistic explanation of culture similarities and differences. तो इन्होंने साइंटिफिक और मटेरियलिस्ट एक्सप्लेनेशन का यूज़ किया कल्चर सिमिलैरिटीज़ को बताने के लिए। ऐसा नहीं है कि उन्होंने बस एक बोल दिया कि नहीं साइकिक यूनिटी ऑफ मैनकाइंड की वजह से, अब मान लो अब, तो वैसा नहीं था। अब इसमें अब हम देखते हैं कल्चर इकोलॉजिकल अप्रोच है क्या, मतलब जिसके बेसिस पे इन्होंने इस चीज़ को बताया है। तो कल्चर इकोलॉजिकल अप्रोच की बात करें तो देखो मैंने जैसे स्टार्टिंग में बोला था कि जो Julian Steward थे ये हमेशा ईगर थे, मतलब ये हमेशा चाहते थे कि कल्चर को अगर एक्सप्लेन करना है तो उसको साइंटिफिक और मटेरियलिस्टिक एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत है कल्चर को। तो साइंटिफिकली आप कल्चर को स्टडी करना मतलब आपको ये बताना है कि साइंटिफिकली कोई दो कल्चर है, ए कल्चर है, बी कल्चर, इनके बीच में जो सिमिलैरिटीज़ है इन दोनों कल्चर के बीच में, उनका बेसिस क्या है, तो उसी को कोजैलिटी बोलते हैं, है ना। तो ये टर्म आप यूज़ कर सकते हो आंसर लिखते वक्त कि ये आपको यूज़ करना ही है, क्योंकि क्या है ना, कल्चरल कोजैलिटी का मतलब होता है कि किन्हीं दो कल्चर या किन्हीं तीन कल्चर्स में जो भी सिमिलैरिटीज़ आ रही है उसके पीछे का रीज़न क्या है, तो उसको कल्चरल कोजैलिटी। तो इन ये बड़े ईगर थे कि यार ऐसा क्यों है, कल्चर में सिमिलैरिटीज़ क्यों आ रही है, तो इसलिए उन्होंने ये उनकी अप्रोच, इसलिए उसी के लिए उन्होंने Cultural-Ecological approach को डिराइव किया कि भाई ये रीज़न दिया उन्होंने सिमिलैरिटीज़ का। अब Steward persistently developed a theoretical and methodological framework for studying cultural change as adaptation in which environmental influences were specially important. तो देखो सीधी बात है, उन्होंने कल्चर्स को ऐसे ही चूज़ किया था जिसमें उन्होंने इन्वायरमेंट को सेम रखा था। तो इससे वो यही बताना चाह रहे थे कि जो कल्चर चेंज होता है या कल्चर का इवोल्यूशन होता है वो इन्वायरमेंट के इवोल्यूशन या इन्वायरमेंट के चेंज की वजह से ही होता है। अगर आपके इन्वायरमेंट में चेंज आएगा तो उस इन्वायरमेंट में अडाप्ट करने के लिए आपको अपने कल्चर को भी चेंज करना पड़ेगा, है ना। तो, तो यही उन्होंने बताया Cultural-Ecological approach के थ्रू, मतलब ये उन्होंने एक मेथडोलॉजी डेवलप की और इसी चीज़ को वो प्रूव करना चाह रहे थे। इन शॉर्ट वो इन्वायरमेंट को बताना चाहते थे कि कल्चर चेंज में रिस्पॉन्सिबल कैसे है इन्वायरमेंट। फिर based on ethnographic and ethnological studies he concluded that both environment and culture are in dielectric interplay. <clears throat> Uh, dielectric interplay with each other, hence they are not a part of separate spheres. देखो अभी तक क्या होता था ना, Anthropology के अंदर जब कल्चर पढ़ा जाता था, हम पहले के स्कूल्स की बात करें जो इससे पहले कवर हो जाते, तो उनमें Cultural-Evolutionism जो हमने पढ़ा था उसमें इन्वायरमेंट की कोई बात ही नहीं की थी, है ना। उसमें उन्होंने इन्वायरमेंटल फैक्टर्स को, डिफ्यूजनिज्म को तो अवॉइड ही कर दिया था। तो यहाँ पे जब हम बात करते हैं, इनका मानना ये था Julian Steward का कि आप कल्चर और इन्वायरमेंट को अलग-अलग मत देखो, आप कल्चर और इन्वायरमेंट को एक ही कॉइन के दो पहलू के तौर पे देखो आप, है ना। So according to him culture and environment are two sides of a same coin, ये मान के ये चलते थे। तो यही इसमें लिखा हुआ है कि इन्होंने स्टडीज से ये कंक्लूड किया कि इन्वायरमेंट और culture they are in dielectric, dielectric interplay with each other. Dielectric interplay का मतलब ये होता है कि कोई दो कॉन्ट्रास्टिंग चीज़ों का एक साथ एग्जिस्ट करना। जैसे कि आपको कोई बोले कि स्प्रिंग सीजन चल रहा है, ठीक है, और स्प्रिंग सीजन में स्नोफॉल हो रही है। अब दोनों कॉन्ट्रास्टिंग चीज़ है, सीधी बात है ना। आप भी सोचोगे कि यार स्प्रिंग सीजन में स्नोफॉल कैसे हो सकता है, है ना। स्प्रिंग सीजन में स्नोफॉल हो ही नहीं सकता, या स्नोफॉल हो रहा है तो स्प्रिंग सीजन नहीं होगा, कोई दूसरा सीजन होगा। मतलब इंडिया में नहीं होता है, मतलब अपन इन जनरल बात कर रहे हैं। तो ये दो कॉन्ट्रास्टिंग चीज़ें हैं, मतलब एक चीज़ एग्जिस्ट कर रही है अलग है और ये चीज़ का रीज़न अलग है, पर दोनों तो भी एग्जिस्ट कर रहे हैं साथ में। तो वैसे ही इन्वायरमेंट और कल्चर ऑल दो दोनों एक दूसरे को अपोज करती है, पर तो भी दोनों साथ में एग्जिस्ट करती है। कैसे? तो वो हम देख चुके हैं कि इन्वायरमेंट कैसे कल्चर को इन्फ्लुएंस कर रही है और कल्चर कैसे इन्वायरमेंट को इन्फ्लुएंस कर रहा है। So they are not a part of separate spheres, rather they are a part of same sphere. एक ही, एक ही सिक्के के दो पहलू है।
तो ये इनकी थ्योरी का बोलना था कि इन शॉर्ट आप जब भी किसी कल्चर को स्टडी करो तो आप उस कल्चर की इन्वायरमेंट को भी स्टडी करो। फिजिकल इन्वायरमेंट की बात हो रही है यहाँ पे, फिजिकल इन्वायरमेंट, क्लाइमेट कैसा है वहाँ का, है ना, तो उन चीज़ों को फोकस करना है। अब देखो कल्चरल, अब हमने देख लिया कि जो Multilineal Evolution होता है उसमें कुछ कल्चर्स को सेलेक्ट किया जाता है, है ना, बेस्ड ऑन थ्री फैक्टर्स जो उन्होंने कल्चर के बताए थे, है ना, कि सेम एनवायरनमेंट होना चाहिए। फिर दूसरा था कि जोग्राफिकली आइसोलेटेड होने चाहिए, कल्चर्स थोड़े दूर होने चाहिए, वाइडली सेपरेटेड होने चाहिए, है ना। और तीसरी चीज़ उन्होंने बताई थी कि जो कल्चर्स को आप स्टडी कर रहे हो वो क्या थी अपनी तीसरी चीज़, हाँ तो पहला तो कुछ मतलब वही कि आपका, हाँ सॉरी, हाँ सेम सोशियो कल्चरल इंटीग्रेशन है ना, तो ये आपने इसमें चीज़ें बता दी। अब ये तो आपने कल्चर को, ये तो आपने बोल दिया कि भाई आपको इस बेसिस पे कल्चर्स को चूज़ करना है। अब आपने कल्चर्स को चूज़ कर लिया, अब उन कल्चर्स को स्टडी कैसे करोगे आप, तो ये आपको बताता है Cultural-Ecological approach. तो आपको ये अप्रोच को यूज़ करके उन कल्चर्स को स्टडी करना है। तो ये कल, ये अप्रोच क्या बोलती है बेसिकली कि किसी भी कल्चर को स्टडी करने के लिए तीन स्टेप्स को आपको फॉलो करने हैं, है ना। तो उन, जैसे आपने एक पर्टिकुलर कल्चर लिया, पर्टिकुलर सोसाइटी के अंदर गए, उसके अंदर एक पर्टिकुलर कल्चर लिया और उस कल्चर को आपको स्टडी करना है, तो पहले तो आप ये देखोगे कि जो कल्चर है उसके अंदर कल्चर कोर को आप आइडेंटिफाई करोगे कि उस कल्चर, उस कल्चर के अंदर कल्चर कोर क्या है। कल्चर कोर का मतलब क्या है कि उस कल्चर में नेचुरल रिसोर्सेज जो है वो कौन सी यूज़ हो रही है या क्या यूज़ हो रही है, या उन और उन नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट करने के लिए कौन सी टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा रहा है, तो ये आप आइडेंटिफाई करोगे। आपने एक ए कल्चर के, ए कल्चर को स्टडी करने गए आप, तो आप देखोगे कि ए कल्चर में कल्चर कोर क्या है, मतलब वहाँ पे नेचुरल रिसोर्सेज क्या अवेलेबल है और उन नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट करने के लिए, उनको निकालने के लिए आप कौन सी टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रहे हो, है ना, ये आपने आइडेंटिफाई कर लिया। अब दूसरी चीज़ आप क्या करोगे, आप देखोगे कि उस कल्चर के अंदर सोशल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ वर्क कैसा है। सोशल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ वर्क मतलब डिवीजन ऑफ लेबर की बात हो रही है इन शॉर्ट, कि क्योंकि क्या है ना, आप रिसोर्सेज को आपने एक्सट्रैक्ट कर लिया, पर रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट करने के बाद आप उसको यूटिलाइज भी करोगे, तभी तो आप सर्वाइव कर पाओगे ना। रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट करना ही काफ़ी नहीं है, उन रिसोर्सेज को यूटिलाइज करना भी ज़रूरी है। तो उसके लिए सोशल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ वर्क, क्योंकि एक इंसान हर काम तो करेगा नहीं भाई, तो इसलिए आपको एक सोशल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ वर्क चाहिए for, for these subsistence and economical activities. अब ये दोनों चीज़ आपने स्टडी कर ली, है ना। अब आप तीसरी चीज़ क्या देखोगे कि ये जो दो स्टेप्स आपने देखी है, कल्चर कोर जिसमें आपने पढ़ लिया टेक्नोलॉजी और दूसरी चीज़ सोशल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ वर्क या डिवीजन ऑफ लेबर, ये दोनों चीज़ तीसरी चीज़ को इन्फ्लुएंस करती है। वो तीसरी चीज़ क्या है? तीसरी चीज़ मतलब जो कल्चर का दूसरा पार्ट है, जैसे कि social institutions, political institutions, religious institutions, तो इन तीनों, इन ये दोनों मिलके इस तीसरे वाले को इनको इन्फ्लुएंस करती है। अब इनको इन्फ्लुएंस करने का मतलब क्या है कि जो आपकी कोई भी कल्चर को आप स्टडी करोगे उसका जो सोशल इंस्टीट्यूशन होगा, सोशल इंस्टीट्यूशन में आप मैरिज ले लो, फैमिली ले लो, या वहाँ का पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन है, या वहाँ का रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है, तो वो रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस इस तरीके से होंगे कि वो इन दोनों चीज़ों को इंश्योर कर पाए, मतलब वो आपकी नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट करने में भी मदद करे और डिवीजन ऑफ लेबर इंश्योर करने में भी मदद करे। तो ये दो फैक्टर्स, दो स्टेजेस तीसरी स्टेज को इन्फ्लुएंस करती है। तो यही Cultural-Ecological approach बोलती है हमें। तो इसमें इन्होंने कल्चर कोर में क्या रखा है, टेक्नोलॉजी याद रखा है, रखा है। याद रखना, आप आगे जाके जब लेस्ली वाइट पढ़ोगे, इसके बाद जो आते हैं Julian Steward के बाद, तो उन्होंने एनर्जी को कोर में रखा था। उनके हिसाब से एनर्जी को आइडेंटिफाई करना ज़्यादा ज़रूरी है इंस्टेड ऑफ टेक्नोलॉजी, है ना। तो कोर में उन्होंने एनर्जी को रखा हुआ है। तो इस तरीके से Steward developed an ecological framework for describing and to some degree explaining a particular culture, है ना, क्योंकि हमने एक कल्चर को स्टडी करने का तरीका बताया है ये उन्होंने। ऐसे कर करके आपको अलग-अलग कल्चर को स्टडी करना है, देन उनको आपको कंपेयर करना है और उनके बीच में जो सिमिलैरिटीज़ है वो आपको बता देनी है। क्लियर है? तो यही Cultural-Ecological approach थी। तो आई होप आप लोग समझ ही गए होंगे कि कल्चरल की हमने Multilineal Evolution को एक्सप्लेन करने के लिए ये मेथोडोलॉजी बनाई थी, है ना। तो मल्टीलीनियल, फिर से मैं बोल देता हूँ, Multilineal Evolution के लिए आपको कुछ कल्चर्स को लेना है, कुछ चंक ऑफ कल्चर्स को उठाना है, देन उन कल्चर्स को किस बेसिस पे उठाना है, तो वो हमने ऊपर देख लिया था। तीन कारण जो, जो तीन रीजन, तीन फैक्टर्स बताए थे चूज करने के लिए यहाँ पे, जैसे कि small number of particular cultures के लिए सिमिलर एनवायरनमेंट होना चाहिए, सिमिलर सोशियो कल्चरल इंटीग्रेशन होना चाहिए और वाइडली सेपरेटेड होने चाहिए ज्योग्राफिकली। तो ये है ना, अब इसको ये तो आप कर लोगे। अब आपने कल्चर्स को चूज़ कर लिए, पांच कल्चर्स या चार कल्चर्स जितने भी आप स्टडी करने वाले हो, फिर उनमें से हर एक कल्चर को आप अलग-अलग स्टडी करोगे, तो उनको आप ये अप्रोच लगा के स्टडी करोगे। उन कल्चर्स में आप ये तीन चीज़ें देखोगे और इन तीन चीज़ों के बेसिस पे हर एक कल्चर को आप इन तीन स्टेजेस के फॉर्म में ही स्टडी करोगे, इन तीन स्टेप्स को ही यूज़ करके फिर आप उनको कंपेयर करोगे। तो यही Cultural-Ecological approach है। फिर क्रिटिसिज्म देखते हैं। अब देखो, मैंने जैसे कि बोला था कि इन्होंने जो रॉय रैपापोर्ट है, ये एक अमेरिकन एंथ्रोपोलॉजिस्ट है, इन्होंने क्रिटिसिज्म दिया हुआ है नियो एवोल्यूशनिस्ट का। क्या है ना, नियो एवोल्यूशनिज्म स्कूल के ज़्यादा ऐसे कुछ क्रिटिसिज्म थे नहीं, क्योंकि ये क्या है, अ, ये कंक्लूड कर रहा था। इन शॉर्ट जो लंबे डिबेट्स चले आ रहे, अ, क्लासिकल एवोल्यूशनिस्ट के, डिफ्यूजिज्म के, स्ट्रक्चरलिज्म के, तो इन सबको ये कंक्लूड करके एक, एक डिबेट को एंड करने की कोशिश कर रहे थे। तो इनकी क्रिटिसिज्म एज सच ऐसे कोई ज़्यादा है नहीं।
तो आ, अब हम ये क्रिटिसिज्म देख लेते हैं कि रॉय रेपापोर्ट है, इन्होंने बोला था कि जो Cultural-Ecological approach जो इन्होंने यूज़ की है Julian Steward ने, इसमें इन्होंने एनर्जी फैक्टर को कंसिडर नहीं किया as an integral of cultural ecology. मतलब इन्होंने जो कोर है, कोर को इन्होंने एग्री, कोर उन्होंने एनर्जी नहीं मानी थी, कोर इन्होंने टेक्नोलॉजी मानी है। देखो मैंने बताया था आपको पहली चीज़, इसमें जो पहली स्टेप थी, हाँ, कल्चर कोर, कल्चर कोर में इन्होंने, कल्चर कोर में इन्होंने टेक्नोलॉजी को लेके चले थे ये, है ना। तो इन्होंने बोला कि नहीं एनर्जी लेना चाहिए, क्योंकि आफ्टर ऑल आप टेक्नोलॉजी का यूज़ करके नेचर से आप इकोलो इन्वायरमेंट से आप एनर्जी तो एक्सट्रैक्ट कर रहे हो, तो मेन फोकस तो आपका एनर्जी है, टेक्नोलॉजी तो बस एक मीन्स है, है ना। तो आप पहले एनर्जी देखो कि उस कल्चर में क्या एनर्जी यूज़ हो रही है, है ना, एनर्जी कैसे आ रही है। एनर्जी मतलब एनर्जी में आप समझ सकते हो फूड हो गया आपका, है ना। एनर्जी भी दो तरीके की है ना, एक तो आपके फूड जन, फूड आप किस फॉर्म में ले रहे हो, फिर फूड के लिए, फूड के हिसाब से ही तो आपकी टेक्नोलॉजी डेवलप होगी। जैसे आपको अगर हंटिंग गैदरर हो आप, है ना, हंटर गैदरर हो, तो आपको हंट करके आप फूड ले रहे हो, तो उसके लिए आपके टूल्स होने चाहिए, तो वो टूल्स मतलब टेक्नोलॉजी हो गया, और फूड मतलब जो आप, जो वो लोग मांस खाएँगे जानवर का, जो मीट खाएँगे, वो आपका, अ, एनर्जी हो गया, उससे वो आपका फूड हो गया, है ना, या एनर्जी जिससे आपको मिलेगा। तो ये इन्होंने बोला। फिर इनके हिसाब से not in every culture the technology is the core feature, है ना। जैसे कि आप सेमबागा मैरिंग ट्राइब का एग्जांपल लोगे, सेमबागा मैरिंग ट्राइब जो है वो एक हॉर्टिकल्चरलिस्ट ट्राइब है, न्यू गिनी के अंदर पाई जाती है। तो उनके अंदर आप अगर स्टडी किया जाए, किया गया है, तो उसमें टेक्नोलॉजी को कोर में नहीं रखा गया है, क्योंकि टेक्नोलॉजी कोर फीचर नहीं है, उनके रिलीजियन और आइडियोलॉजी कोर फीचर है। तो ये इनका क्रिटिसिज्म हो गया। तो इस तरीके से Neoevolutionism में जो पहला थॉट है, जो Multilineal Evolution, और उसको प्रूफ करने के लिए जो Cultural-Ecological approach दी गई है बाय Julian Steward, ये हमने समझ लिया है। Thank you.